हिस्त्री टू ने तोड़े कई रिकॉर्ड साल की सबसे सुपर हिट फिल्म बनी पहली दिन में लगाया कमाई का आर्थ सथाक। सारुखान की पठान जवान हो या फिर सनी देवल की गदर टू सबको पशार दिया पीछे लाद या भूचाल। कई दिगजों की फिल्मों के सार रिलिज हुई फिर भी नहीं पड़ा कोई फर्क का डाली छप पर फाड़ कमाई। यह दो आपको तभी पता चलेगा जब आप इस फिल्म को देखोगे। क्योंकि जानकारी के मताबिक यह फिल्म साल 2024 की सबसे धुआधार फिल्म मानी जा रही है। इस फिल्म ने कई बड़ी सुपरेट फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं एक ही दिन में। सारुक, सल्मान और सनी दिवल तो हाथ मलते रहे गे साब क्योंकि एस फिल्म ने एक ही दिन में कमाई का आर्थ सतक पूरा कर लिया। पता दे बॉलिबूर की हिट जोडी राजकुमार लाउस, रद्धा कपूर इन दोनों सिनेमा घरों में च्छाय हुए हैं। 15 अगस्त को इस जोडी ने साल 2024 की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म देकर रिकॉर्ड बना दिया। दरसल फिल्म स्त्री टू सरंता दिवस के दिन देलीच हुई और सुक्रमार 16 अगस्त को इसके पहले दिन का कलेक्शन आया। जिसमें फिल्म की छपर फार कमाई दिखकर आपके भी हो सुठ जाएंगे। इस दिन का टोटर कलेक्शन अनुमाने 54.25 करोड रुप्य हो गया। इतना ही नहीं है फिल्म कल की 2898 इसवी फाइटर को पच्छानकर दोजा 24 की सबसे बड़ी ओपनिंग डेक ग्रॉसर फिल्म बन चुकी है। इस संख्या रिकॉर्ड ओपनिंग है। बदादे आमर कॉसक के डारेक्शन में बनी फिल्म होरर कॉमेडी को दर्सकों ने काफी जादा प्यार दिया। फिल्म ने हिंदी में अपने पहले दिन 75.9% आउक्यूपेसी हासल किया। इस्त्री 2 पिछले साल सारुक खान की जबान पठान के बाद हिंदी की सबसे बड़ी ओपनिंग फिल्म बन चुकी है। बदादे इस्त्री 2 साल 2018 में आई फिल्म इस्त्री का सीक्वल है। इस दूसरे भाग में दर्सकों को कॉमेडी हॉरर का डवाल डोस देखने को मिला है। फिल्म में अक्षे कुमार वरोर धवन का कैमियो रॉल भी दिखाय गया है। जिसे देखकर दर्सकों ने थेटर में खूब सीटिया भी बजाए। इस्त्री के पहले भाग को भारत में 54-98 करोड की कमाई करने में 6 दिल लग गए थे। हलाकि ये हिट फिल्मों की केटागरी में सामिल हुई थी। इस्त्री 2 में राजकुमार सुरद्दा ने अपनी भूम का फिर से दोराई है। फिल्म की कहानी बताती है कि कैसे सरकटा चंदेरी के लोगों को आतंकित करता है। फिर भी इस्त्री से मदद की उमीद करते हैं। इस्त्री 2 को अपने पहले दिन अक्षकुमार ताफसी पन्नू इस्टारर खेल-खेल में जौन अब्राहें सर्वरी इस्टारर विदा से कड़ी टकर मिली है। फिर भी फिल्म ने अपनी पकड बनाए रखी। वॉक्स ओपिस पर अच्छा कारोबार किया। और आप उमीद है कि ये फिल्म सभी फिल्मों से अधिक रिकोर्टोर कमाई करेगी। नमस्कार